आप देख रहे हैं Moshim Zafat TV अगर आपको पर इंट्रस्ट हैं Gaming में Gaming PC Builds में Gaming PC early Intro तो आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल अगन को प्रेस करते हैं सबसे बहले लेटस वीडियो देखने के लिए और जो बेल का आइकन है दोसको उसको जो नोडिफिकेशन है वो आल पे सलेक्ट कर लेजीगा ताके सबसे बहले आपको लेटस वीडियो जो हो हमारे चैनल से आपको देखने को मिल सकें उसके लाब आप मारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर सकते हैं तो आज दोस्तों हम 55,000 रूपीज के बिजट के अंदर एक न्यू गेमिंग बीसी बिल्ड करेंगी जिसकी परफॉरमन्स के अंदर भी 1080P के ओपर भी और 720P के ओपर भी आप इसके ओपर ये स्पोर्स टाइप की गेमिंग जो है वो कर सकते हैं जैसे डोटा टू उप उसके लाबा रॉकेल लीग आप उसके अपर प्लिय कर सकते हैं तो यह सबसे पहले हमने जो उसके अंदर मदर बोर्ड यूज किया आज की 55,000 रुपीस के अंदर गेमिंग पीसे जो न्यू कंपोनेंट के साथ हम बिल्ड करेंगे वह गिगाबाइट का A320 MS2H मदर बोर्ड है दोस्तो यह लीस्ट सबसे चीप मदर बोर्ड है दोस्तो जो के आपको एक बज़र सीरिस के अंदर अवेलिबल हो सकता है और इसकी प्राइस टो प्रफॉर्मेंस रिशो भी काफी अच्छी है और गुड वैल्यू फर मुनी आपको आफ़र करता है इसके अदर दोस्तो आपको जो मैं अगर आपको दुखा सकूनों फ्रेंट से तो यह आपको यहां पे टू जो जो मैमरी की जो रैम स्लॉट सेंगी उसके अलावा इसके अंदर आपको एक PCI एक्सप्रेस सिक्स्टिंग की जो स्लॉट है वो देखने को मिल जाएगी यहां आगर डिस्क्रीट ग्राफिक कार्ड लगाना चाहिए तो भी लगा सकते हैं उसके लावा आपको यहां पे टू जो स्लॉट्स हैं वो PCI Express 1X के भी देखने को मिल जाएंगी उसके लावा यहां पे आपको जो चार सेटा पोर्ट्स हैं वो भी देखने को मिल जाएंगी उसके इसके लावा यह काफी durable motherboard है और high quality component के साथ इसको बिल्ड किया गया तो काफी अची performance आपको यह provide करने वाला है उसके लावा हम अबर इसके input output unit के तरफ देखें तो यहां पे आपको दोस्तो DVI port है वो भी देखने को मिल जाएगी BGA port वो भी देखने को मिल जाएगी SDMI port जो ह इसके अबर आपको six USB की जो ports हैं वो देखने को मिल जाएगी जिसमें से चार्ज ports हैं वो three point zero की हैं और जो two ports हैं दोस्तो वो two point zero के साथ आपको देखने को मिल जाएगी एक आपको ethernet card की जो port है वो भी देखने को मिल जाएगी और built-in जो इसके अंदर sound card और भी आपको तो अवराल आपको यह गूट वैली फोर मनी जो आफर करता है यह मज़र बोर्ड और कम रेट में और कम प्रैस में आपको मैकसिमम फीचर जो यह अवैलिबल कर देता है उसके लावर दोस्तों यह जो मज़र बोर्ड है राइजन सीरिस के जो प्रॉसेसर के जो प्रॉसेसर को भी सपोर्ट करने की जो है केपिविलिटी रखता है जस्ट आपने इसकी बायास अपडेट करनी है छहें आप जिसक बायर से अप पर्चेस कर रहे हैं उसके एज़ए उसके बाद कर रहे हैmmar तो यह जो अपने चैयक्ट करें सकते हैं हमारा प्रोसेसर तो इसमें हमने AMD का Ryzen 3-3200G ज्योंकि APU है यह फूर पोर्ड और फूर्थ्रेट वाला प्रोसेसर और कावी प्रोसेसर है और APU इसको दोस्तों इसलिए क्या कहा जाता है कि इसके अंदर आपको सेम डाई के अंदर प्रोसेसर भी मिल जाता है और उसी सेम के उपर और 1080P के उपर भी अच्छी खासी गेमिंग जो है वो प्रोवाइब करवा सकता है अगर आप इसके उपर ट्रिपल एट टाइटल जो की जो गेम्ज है वो प्ले करना चाहते हैं तो वो आपको सेम टॉंटी पी के उपर भी यह प्ले करवाने की सलाही रखता है और यह स्पोर्ट स्ट्राइब की गेम्ज होती हैं जैसके CSGO, Dota 2 और Rocket League यह आप इसके उपर 720P से लेकर 1080P के उपर भी आप ले कर सकते हैं तो यह काफी अच्छी आप्सन हैं दोस्तों बजर सीरिस के अंदर के यह प्रोसेसर आपको प्रोसेसर के साथ साथ एक GPU की जो इंटीग की इसके साथ कैश मेम्ली आती है 65W इसकी TDP है और यह AM4 जो सॉकेट है उसको स्पोर्ट करता है और इसके अंदर जो बिल्ट इन ग्राफिक्स हैं दोस्तों वह रेडियन वेगा 8 ग्राफिक्स जो फसिलिटी है वह आपको AMD की तरफ से देखने को मिल जाएगी और इसके भी आप इसके उपर लगा सकते हैं तो बाइन अलार्ज देखा जाए तो दोस्तों यह प्रोसेसर काफी अच्छा थापित होने वाला है गेमिंग के लिए और मिल्टी मीड एक्स्पिरिंस के लिए इसके लावा फाइल एडिटिंग के लिए भी यह यह प्रोसेसर है काफी अच्छी है आपको जो सपोर्ट है पर्फॉर्मंस जो है वो पर्वाइड कर देगा तो इसलिए हमने दोस्तों आज की बिल्ट के लिए जो कि 55,000 इसके बिल्ट कने जा रहे हैं इसके अंदर हमने AMD का Ryzen 3 3200G का APU या जिसको CPU भी कह सकते हैं वो हमने चूज किया है जो के चा काफी अची पर्फॉर्मंस प्रवाइड कर देगी क्योंके AMD के जो CPUs होते हैं अगर उसके साथ हाइर फ्रिकेंसी वाली RAM यूज करें तो आपको पर्फॉर्मंस जो है ओवराल PC काफी अच्छी निकल के सामने आती है और आपका ओवराल जो कंप्यूटिंग का experience होता है खास करेंगी और जो हमारा जो मदल बोड है इसकी जो आपको प्राइस है यह आलमस्ट एट थाउजन या नाइन थाउजन के क्रीब आपको कॉस्ट कर जाएगी इसके बाद चलते हैं दोस्तों नेक्स कंपोनेंस की तरफ पर वो आ जाता है हमारा SSD जिसके अंदर हमने आज की जो प्राइस के अंदर जो PC बिल्ड कर रहे हैं इसके अंदर हमने SSD भी यूज़ कि है 120GB की Kingston की तरफ से और यह भी ओवराल जो हमारा computer का जो experience इसको काफ़ स्नैपी और फास्टर बना देती है और इसके ओपर विंडोज और अपने जो प्रोग्राम्स हैं जो आपने software यूज़ क 1.TGB की SSD है वो भी आसकी बेड़ के अंदर यूज़ की है ताकर आपको optimum performance है जो है वो देखने को मिल सके उसके उसके पाश सकते हैं जो से नेस component की तरफ तो बहा जाती है mechanical हमारी hard drive जो के western digital की तरफ से blue series के में 1TB की जो hard drive है वो इसके अंदर यूज़ की 72 RPM के साथ आती है औ इसके अंदर आप उसके 64 RPM की cash memory भी देखने को जाती है और आपको as a second story device के तरफ भी यूज़ कर सकते हैं जिसके अंदर आप अपना अच्छा खास्ता जो sufficient data है gaming का या कोई और data जो आपका officer related है multi media data वो easily आप इसको पर store कर सकते हैं और आप इस device को as a second story device के तरफ भी SD है दोस्तों ये भी आप पर पॉर से 5000 पीज़ के अंदर cost कर जाएगी इसके बाच चलते हम दोस्तों next component की दरफ तो वो आ जाती है हमारी power supply इसके अंदर हमने ENTEC की BP 450 की model की power supply यूज़ की power supply यूज़ की power supply यूज़ काफी अच्छी performance आपको provide देने वाली है और power related जितने भ face नहीं करने पड़ते इस power supply के साथ और इस power supply के जो components हैं वो cursor की V450 की power supply है उससे जो इस power supply की quality components काफी जारा बहतर है तो इसलिए हमने आज ये ENTEC की BP 450 की जो power supply है model की 450 वार्ट की चूज़ किया ताकि आपको reliability के साथ और durability के साथ आपको power related जो जितने भी मामनात है ये जो power supply ये अच्छे देखे से cover करने की सलाहिया रखती है तो ये power supply आपको आर्मोस्ट 5000 से 6000 के अंदर cost करेगी तो ये काफी quality wise देखा जाए तो इसकी performance वो काफी ज़्यादा अच्छी है और तीन साल की आपको warranty भी आपको इसकी देखने को मिल जाएगी तो इसको बाच जाते हैं द TX motherboard तीनो किस्तम के motherboard आप एक की जो केसिंग के अंदर आप कोई भी motherboard जो हैं तीनो मेंसे लगा सकते हैं और 120 mm के जो rainbow पैना वो rear side के ओपर भी आपको देखने को मिल जाएगा और जो front side है इसका RGB light के साथ जैसा के आपको आपको नजर आ रहा है उसके लावाँ जी केसिंग आ इसके केसिंग के उपर आप जो front side जैसे को ओपर देखे तो यहां पर भी आप fans वो लगा सकते हैं 120 mm के दो fans वो लगा सकते हैं इसके लावा आप back panel लेखें तो यहां गएगी आपको पांसे जो 6 slots हैं जो expansion slot इसको कहते हैं वो भी आप यहां पर उनको लगा सकते हैं अगर आ लगाने की और काफी आपको यह casing फूक्सरती प्रोवाइड करती है और जैसा कि आप देशकते हैं side panel इसका tempered glass के साथ आपको देखने को मिलागा तो यह casing भी आपको काफी अच्छी जो लोगा को प्रोवाइड कर देगी हो और अंदर से देखें तो अंदर से भी यह casing आपक अच्छी खासी जो space है पर प्रोवाइड करती है आप इसके ओपर बड़े से बड़ा लीपोड फूलर भी लगा सकते हैं और फूल एटी एक्स यह मॉदल बोड है वो भी इसके ओपर लगा सकते हैं उसके लावा इसके अंदर आपको cable management की जो facility है वो भी देखने को मिल है तो यह काफी अच्छी price to performance ratio परवाइड करती है दोस्तों और यह को केसिंग है दोस्तों यह आपको आर्मॉस्ट पान से छहजार की range के अंदर आपको देखने को मिल जाएगी तो यह दोस्तों आज का PC बीड़ था आई हो आपको पसंद आए होगा जो के हमने 55,000 पीस के एक gaming PC जो है वो बिल्ड किया है जो के maximum आपको काफी अची performance जो है गेमिंग के हवाले से भी परवाइड कर देगा जिसके उपर आप 720P की और 1080P लेवल की जो gaming आपको बड़ा एजिली परफॉर्म कर सकते हैं और इसके उपर आप EA Sports राइप की जो गेम्स है उसकी परफॉर् करें और साथ ही बखर को प्रेस के सबसे पहले सब्सब्सका का नोट प्रते लिएव'll के सबसे चाह ऌने को पर है उसके लाओ आपर आप ठीच के शेयर बहुत है उसके युस नए वीडियो को साथ अफिक क्यों कि अटिक किया अ-च्पैर अला आ